हे गाइस, welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम printed kurti के लिए एक बहुत ही सिंपल और सुंदर सा नेक डिज़ाइन बनाएंगे। इसे बनाने के लिए मैंने ये कॉटन वाली जालीदार लेस ली है और इसका हम 12 इंच लंबा एक टुकड़ा काट लेंगे इस तरह से। अब मैंने यहाँ पर पिंक कलर का एक फैब्रिक लिया है और उसके ऊपर लेस को रख के दोनों तरफ से सिल दिया है। इस तरह से लेस को मैंने कपड़े के ऊपर अच्छे से अटैच कर लिया है। अब हम इसके साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे इस तरह। अब मैंने कमीज़ के कपड़े में से दो पट्टियाँ काट ली हैं और मैंने ये पट्टियाँ कुछ इस तरह काटी हैं कि ये जो फ्लावर्स हैं वो पट्टी के बिल्कुल सेंटर में आएंगे। अब इस तरह से हमें printed पट्टी को लेस के ऊपर रखना है। लेस की किनारी को दबाते हुए हमें इसको इस तरह से सिल देना है। इसी तरह से हम दूसरी पट्टी को भी इसकी दूसरी किनारी पर अटैच करेंगे। पट्टी को अटैच करते हुए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो पट्टी के ऊपर प्रिंट है वो दोनों किनारियों पर बिल्कुल बराबर आए। अब इस तरह से हमें साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को फोल्ड करना है और कच्चा टांका या सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हाथ से ही हम इस तरह से फोल्ड करके इसको क्रीज बना देंगे ताकि ये यहाँ पर सेट हो जाए। अब नीचे से हम एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे और यहाँ पर मैंने एक और पट्टी काटी हुई है कपड़े की। तो ये जो फ्लावर है ये बिल्कुल सेंटर में मैंने इस तरह से सेट कर लिया है और अब हम यहाँ पर इसको अच्छे से सिल देंगे इस तरह। इस तरीके से फ्लावर्स को एडजस्ट करने पर एक सिमेट्री बन जाएगी डिज़ाइन में, जिससे कि डिज़ाइन बनने के बाद और भी ज़्यादा अच्छा दिखेगा। अब इस तरह से मैंने यहाँ पर कपड़े को फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर मैं कच्चा टांका लगा रही हूँ क्योंकि सिंपल क्रीज से इसको सेट करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। ये कच्चा टांका हम डिज़ाइन बनाने के बाद निकाल देंगे इस तरह। अब हमें प्लेन फैब्रिक की एक पट्टी लेनी है। यहाँ पर मैंने पिंक फैब्रिक की 2 इंच चौड़ी पट्टी ली है। इसे मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और एक सिलाई लगा दी है यहाँ पर इस तरह से। अब ग्रे कलर की मैंने एक बारीक वाली लेस ली है और इस तरह से हम लेस को इस पट्टी के ऊपर रखेंगे इस तरह से और इसको हम अच्छे से अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर पट्टी के ऊपर लेस मैंने अच्छे से अटैच कर ली है। अब जो हमने पट्टी ये वाली बनाकर तैयार की थी उसके ऊपर हमें इस पट्टी को इस तरह अटैच करना है। Printed फैब्रिक के नीचे दबाकर हमें इस पट्टी को सिल देना है। अब यहाँ से हमें कोना बनाना है इस तरह और इस तरह से इसको सिल देना है और एक पैच बनाकर तैयार कर लेना है गले पर लगाने के लिए।
ये देखिए, ये पैच अभी से कितना सुंदर दिख रहा है। अब इस तैयार पैच को हम kurti के फ्रंट पर बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और इस तरह से इसको हम सिल देंगे। बिल्कुल बीच में हमें इसको सिलना है इस तरह से। ये देखिए, पैच को मैंने बिल्कुल सेंटर में रख दिया है और अब हम इसके ऊपर गला बना देंगे। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर गोल गला बनाया है, आप अपनी पसंद का कोई भी गला बना सकते हैं। तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Bye bye.